नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org असलाम उलेकुम नई सुभा के आडियो प्रोडिक्शन के कॉर्स के साथ मैं हूँ अली खान तरीन और इस लैसन में हम आपको बताएंगे के आडियो को कैसे ट्रिम किया जा सकता है ट्रिम करने के दो आप्शन्स होते हैं एक आटो ट्रिम और दूसर ट्रिम ट्रिम करने के लिए आप फाइल के कुछ हिस्से को सेलैक करते हैं और फिर कंट्रूल टी दे बागे रिमेनिंग फाइल को रिमूव कर देते हैं जबकि आटो ट्रिम में आप फाइल के शुरू और एंड से तो हम इन दोनों तरीके को practically apply करके देखेंगे तो हमने counting वाली फाइल जो कि हमने पिछले lesson में record की थी उसको open कर लिया है और उसी पे हम आज की editing apply करेंगे तो फाइल को play करते हैं और सबसे पहले हम trim करना देखते हैं 3 के बाद मैं start marker लगाऊंगा और 6 के बाद मैं finish marker लगाऊंगा अब हम देख लेते हैं कि हमारे पास जो selected area है या selected audio है वो क्या है 4, 5, 6, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 4, 5, 6, so 4, 5, 6 हमारे पास selected है जब के 7, 8, 9, 10 आगे से बागी है और 1, 2, 3 फाइल के शुरू से बागी है अब मैं चाता यह हूँ कि मैं इसको remove कर दूँ यानि कि जो unselected area है मैं उसको remove कर दो तो मैं यहाँ बर प्रेस करूँगा ctrl T तो आपने देखा इसने कहा कि deleted unselected sound तो हम इस वाइल को play करके देख लेते हैं audio में से जबके एक और तरीका भी है जिसके लिए हम फाइल को undo करते हैं वापस से और वो है auto trim तो अब हम auto trim की command apply करेंगे और auto trim में जैसे मैंने आपको बताया कि इसका काम फाइल के शुरू और end के हिस्से में जो silence होता है उसको remove करना होता है तो हम अपनी फाइल प्ले करते हैं और देखते हैं कि उसमें कितना silence मौजूद है आपने देखा कि फाइल के शुरू में भी और फाइल के end में भी silence मौजूद है तो इसके लिए हम कमांड प्रेस करेंगे कंट्रोल यू silence to keep 0.00 हम इसको कम यह जादा कर सकते हैं यह अप एंड डाउन एरो की मदद से कम यह जादा किया जा सकता है threshold db इससे मुराद यह है कि जो फाइल का silence आप रिमूफ कर रहे हैं उसमें बैग्राउंट में अगर noise है तो इसका 30 volume से जादा होना जुरूरी है जबके अगर इसमें कोई noise नहीं है तो 40 से कम होना जुरूरी है आगे चलते हैं trim both इससे मुराद यह है कि शुरू और आखर के हिससे की file का जो silence है दोनों ही trim हो जाएं down arrow करके और options देखते हैं trim leading silence इससे मुराद यानि फाइल के शुरू का हिससे का जो silence है खाली वो remove हो down arrow press करते है trim trailing silence इससे मुराद यह है कि file के आखर में जो silence है वो remove हो तो हम both की option को select करते है और ok कर देते है अब फाइल को प्ले करके चेक करते हैं one two three four five six seven eight nine ten one space तो आपने देखा कि जो शुरू का silence था और आखर का जो silence था वो remove हो गया तो इसी के साथ हमारा आज का लेसन अपने इखताम पे पहुंचा अग्ली लेसन के साथ आपसे मुरफात होगी तब तक के लिए Allah हाफिज यह मालमाती मवाद नई सुभा की जानब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए अबेगा अपसे बदोगा अपसे अपसे आरा के लिए याव यावाद तक के लिए बाता है